सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को सबसे पहले वीडियो अपडेट पाने के लिए।
देखिए दोस्तों, PTET 2018 है, उससे रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट सूचना है वो इसकी वेबसाइट के ऊपर जारी की गई है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो लाइन है ये ब्लिंक हो रही है। इस लाइन के ऊपर जब आप इसको पढ़ोगे तो यहाँ साफ-साफ लिखा गया है, द्वितीय काउंसलिंग अंतिम काउंसलिंग होगी, इसके पश्चात कोई अन्य काउंसलिंग नहीं की जाएगी। द्वितीय काउंसलिंग हेतु महाविद्यालय के विकल्प जो हैं वो आप 25 जुलाई 2018 तक हैं वो भर सकते हैं। 25 जुलाई 2018 को रात्रि 8 बजे तक आप महाविद्यालय को विकल्प हैं जो भर सकते हैं। देखिए दोस्तों, मेरे पास कई कमेंट आई थी कि एक स्टूडेंट ने ये पूछा था कि सर इसकी पीटीटी की कितनी काउंसलिंग होगी, क्योंकि उन्होंने अभी रीचेक का फॉर्म नहीं भरा था या फिर हो सकता है कि उन्हें सप्लीमेंट्री की एग्जाम नहीं दी थी, इसलिए उन्होंने पूछा था कि सर पीटीटी की कितनी काउंसलिंग होगी। तो देखिए इसमें साफ साफ लिखा गया है कि द्वितीय काउंसलिंग है वो अंतिम काउंसलिंग होगी, इसके पश्चात अन्य कोई काउंसलिंग नहीं होगी। द्वितीय काउंसलिंग हेतु महाविद्यालय के जो विकल्प है आप 25 जुलाई 2018 को रात्रि आठ बजे तक आप विकल्प है वो भर सकते हैं। अब देखिए कुछ स्टूडेंट्स के सामने समस्या है कि कौन से कॉलेज में है वो सीट खाली रही है, कौन से कॉलेज में है वो अपन एडमिशन लें। तो देखिए आपको बता देना चाहता हूँ कि जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, जब आप यहाँ पर देखोगे PTET 2018, तो यहाँ पर एक ये जो आपको न्यू नाम से ये ब्लिंक होता हुआ मिलेगा, ये लिखा हुआ है वेकेंट कॉलेज सीट 2018 पीटीटी। यहाँ पे PTET 2018 में जो काउंसलिंग के दौरान जो भी स्टूडेंट ने काउंसलिंग करवाई थी उस लेकिन बाद में पहुँचे नहीं थे, लेकिन कहने का मतलब है कि जो इसमें जो वेकेंट सीट है अभी भी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर इसकी लिस्ट डाली गई है। जब आप इसको ओके करोगे तो अब जब आप इसको ओके करके डाउनलोड करोगे तो डाउनलोड करने के बाद में देखिए अब इसको देखते हैं अपन। जब आप इसको ओपन करोगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक तरफ क्या लिखा हुआ है, ये एक जो कॉलेज है उसका कोड लिखा हुआ है, यहाँ पर कॉलेज का नाम लिखा हुआ है। ये PTET 2018 जो वेकेंट सीट है वो इस तरीके से इसकी लिस्ट दी गई है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में कौन सी कॉलेज स्थापित है और उसमें कौन कितनी जो सीट है वो वेकेंट है। तो आप देख सकते हैं ये जो आप पहली कॉलेज देखोगे आज ये जो आर्य नारायणी देवी टीटी कॉलेज है, ये जो अजमेर में है, इसमें एक सीट है वो अभी भी खाली है। यानी कि जैसे मान लीजिए इसमें टोटल 100 सीट थी, लेकिन प्रथम काउंसलिंग के दौरान जो कैंडिडेट इसमें नहीं पहुँचे थे उनमें एक सीट है वो इसकी अभी भी खाली है। इसी तरीके से आप और भी देख सकते हैं, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो Shri J N T T college है ये भी आपके अलवर में है, Shri J N T T college, इसमें आप देख सकते हैं अलवर में है और इसमें 23 सीट हैं वो अभी भी खाली पड़ी हैं। तो इस तरीके से काफ़ी कॉलेज हैं जिसमें सीट अभी तक खाली पड़ी है। आप देख सकते हैं इसमें 33 सीट हैं, 32 सीट है, 29 सीट है, 53 सीट, 40 सीट। जैसे मान लीजिए कि 100 सीट हैं कॉलेज में तो उसमें भी 53 सीट है वो अभी भी खाली पड़ी हैं। तो आप द्वितीय काउंसलिंग के दौरान इसमें आराम से काउंसलिंग करा सकते हो और बाद में कॉलेज को लॉक कर सकते हो और बाद में जो ये सीट जो वेकेंट पड़ी है आपको इसके अंतर्गत प्रवेश मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर कंप्लीट लिस्ट है वो डाल रखी है इसकी वेबसाइट के ऊपर। यहाँ से आप अपनी जो कौन से कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हो उस कॉलेज का नाम देख सकते हो, उस कॉलेज का डिस्ट्रिक्ट देख सकते हो, कोड देख सकते हो और बाद में उस कॉलेज में कितनी सीट है वो वेकेंट है, यहाँ पर आप कंप्लीट लिस्ट है वो देख सकते हो। तो देखिए यहाँ पर पूरे जो तैंतीस जिले हैं उसकी सभी की यहाँ पर लिस्ट डाली गई है। ये जो लिस्ट है इसकी लिंक जो है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे प्रोवाइड करवा दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना इस लिस्ट को, और डाउनलोड करने के बाद में आप अलग से अपनी जो लिस्ट है वो देख सकते हो। ओके, तो उम्मीद है आपको ये जानकारी है वो पसंद आई होगी। जो भी स्टूडेंट PTET 2018 से संबंध रखते हैं उसके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि जो द्वितीय काउंसलिंग है वो क्या होगी, अंतिम काउंसलिंग होगी। द्वितीय काउंसलिंग के बाद में अन्य कोई काउंसलिंग नहीं करवाई जाएगी। इसलिए जो भी PTET 2018 के माध्यम से Bed करना चाहते हैं वो 25 जुलाई 2018 को रात्रि आठ, आठ बजे तक वो क्या कर सकते हैं, वो द्वितीय काउंसलिंग है उसमें हिस्सा ले सकते हैं। और यहाँ से आप जो कॉलेज है वो कॉलेज फिल कर सकते हैं, यहाँ से अपनी कॉलेज है उसको अपडेट कर सकते हैं, कॉलेज को लॉक कर सकते हैं और जो कॉलेज आपने चॉइस की थी उसका प्रिंट ले सकते हैं। तो यहाँ पर ये कंप्लीट ये जानकारी है वो दी गई है। तो उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक वाले काले बटन को जल्दी से नीला कर दीजिए, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके।